आज हम बहुत अच्छा एक वेडिंग का डीएम पेज बनाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम कंट्रोल एन से यहाँ एक न्यू फाइल बनाते हैं, ठीक है। बारह तीस का मैं आपको ये बना के दिखाऊंगा आज, दो सौ रेजिशन रख के। यहाँ दोस्तों व्यू में जाके और न्यू ग्रिड पे मैं पंद्रह इंक्रीज़ करके, फिफ्टीन इंक्रीज़ करके बीच में मैंने एक लाइन लगा ली है, ठीक है दोस्तों। अब हम दोस्तों बैकग्राउंड का यहाँ से कलर चूज़ करेंगे, जो बैकग्राउंड का हमने कवर पेज बनाना है, ठीक है। ओके, तो मैं आल्ट दबाकर बैक स्पेस दबाऊंगा और ये कलर यहाँ फिल हो गया। कंट्रोल you से थोड़ा सा इसको मैं डार्क कर देता हूँ। ओके, तो ये अच्छा लग रहा है। अब दोस्तों मैं यहाँ से एक फ़ोटो ओपन करूँगा और फिल्टर में जाके, ब्लर में जाके और गैजन्स ब्लर से मैं इसको ब्लर कर देता हूँ। इस टूल को सिलेक्ट करूँगा और शिफ्ट दबाकर इस तरीके से एक डब्बी बना लेंगे, सेलेक्ट कर लेंगे इसको। कंट्रोल एक्स करेंगे, इसको बंद कर देंगे और यहाँ दोस्तों कंट्रोल we से पेस्ट कर देंगे, ठीक है दोस्तों। अब हम दोस्तों क्या करेंगे कि इसको कंट्रोल टी करेंगे और यहाँ पैंतालीस नंबर इंक्रीज करके इसको 45 डिग्री पे अपने रोटेट कर देंगे, यानी ठीक है। एंटर दबाएंगे, कंट्रोल टी से इसको मैं थोड़ा सा सेटिंग कर लेता हूँ इसकी कि इसको कहाँ रखना है, ठीक है। यहाँ दोस्तों मैंने इसको कर दिया सेट, तो ये यहाँ अच्छी लग रही है, ठीक है। कंट्रोल जे दबाइए आप और कंट्रोल टी करके कंट्रोल जे से दोस्तों क्या हो गया कि कंट्रोल जे से ये कॉपी हो गई है लेयर हमारी, ये देखिए, ठीक है। और कंट्रोल टी से मैं इस लेयर को, ये जो पीछे वाली लेयर है इसको सेलेक्ट करेंगे और कंट्रोल टी से थोड़ा सा इसको बड़ा कर देंगे, ठीक है। तो ये देखिए इस तरीके से हमारा ये एक बॉर्डर लग गया है, ठीक है। इसको मैं कर देता हूँ यहाँ से ओवरले, तो ये देखिए बॉर्डर यहाँ इंक्रीज हो गया है, बहुत अच्छा एक बॉर्डर सा बना है, ठीक है। अब दोस्तों हम क्या करेंगे, इसको ब्लैक कर देते हैं, ठीक है। हमने दोस्तों पीछे ब्लर की बैकग्राउंड ली थी, तो ये देखिए मिक्स सा एक बॉर्डर आया। अगर सीधा ब्लैक लेके हम बॉर्डर लगाते तो ये अच्छा बॉर्डर नहीं लगता, इसलिए मैंने थोड़ा सा ब्लर करके और फिर बॉर्डर ओवरले कर दिया था उसको। एनीवे, अब हम दोस्तों यहाँ ये वाला टूल सेलेक्ट करते हैं और यहाँ जाके इस तरीके से माउस से ट्रैक कर देते हैं और कंट्रोल जे दबा देते हैं, ठीक है। कंट्रोल you से मैं इसको ब्लैक कर देता हूँ, ओके। तो ये एक हमारा सिलेक्शन बन चुकी है। इसको ही मैं शिफ्ट और आल्ट दबाकर कॉपी करता हूँ, ठीक है। और इसको मैं लगाता हूँ लेयर में जाके लेयर स्टाइल और स्टॉक से मैं इसको दे देता हूँ स्टॉक। इनसाइड की तरफ किया और इसको मैंने स्टॉक लगा दिया, ठीक है। आप चाहें तो मिक्स स्टॉक भी लगा सकते हैं।
ओके, मैं इसको कलर है जो ये वाला चूज करता हूँ और इसमें थोड़ा सा डार्क कर देता हूँ। ओके, तो ये अच्छा लग रहा है। ठीक है दोस्तों, अब यही बॉर्डर इधर लगाना है तो इसके लिए आप स्टाइल पे जाइए। ठीक है, स्टाइल में यहाँ क्लिक करेंगे और ओके करेंगे तो ये बॉर्डर यहाँ लग चुका है। इस पे आइए और यहाँ क्लिक कर दीजिए। ठीक है, तो ये हमारा बॉर्डर इधर भी ऐसा ही लग चुका है। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों हम कुछ एनिमेशन का यहाँ यूज कर लेते हैं। इस पे आएंगे, ये कुछ फ्लावर्स मैंने रखे हुए हैं, तो सबसे पहले इस फ्लावर को ओपन करता हूँ। कंट्रोल ए कंट्रोल एक्स किया और इसको मैंने बंद कर दिया। ठीक है, कंट्रोल डब्ल्यू से, यहाँ कंट्रोल we से मैंने इसको पेस्ट कर दिया। ओके दोस्तों, यहाँ दोस्तों आप इसकी ओपेसिटी चेंज करके देख लीजिए कि कौन सा अच्छा लग रहा है। ओवरले पे करेंगे तो कुछ ऐसा आ रहा है और स्क्रीन पे करेंगे तो कुछ ऐसा आ रहा है। तो मैं इसको ओवरले पे रखता हूँ और इसको इस तरीके से इसकी ओपेसिटी थोड़ी सी कम कर देता हूँ, तो एक अच्छा इफेक्ट आ गया है। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों इस पर वर्डिंग ओपन करता हूँ मैं, कंट्रोल ए कंट्रोल एक्स किया इसको और यहाँ जाके कंट्रोल we से पेस्ट कर दिया मैंने। ठीक है, तो ये वर्डिंग हमारी यहाँ आ चुकी है। ओके, अब हम इसको ओपन करते हैं, कंट्रोल ए कंट्रोल एक्स किया और कंट्रोल we से मैंने यहाँ पेस्ट किया, कंट्रोल टी से इसको स्मॉल कर लिया और रोटेट कर दिया नब्बे डिग्री पे। ठीक है दोस्तों, तो ये हमारी एक एनिमेशन यहाँ मैंने यूज़ किया। इसको दोस्तों आप इस तरीके से करेंगे तो ये बहुत अच्छा इफेक्ट आ जाएगा। ओवरले पे मैंने इसको किया तो ये सही इफेक्ट आ चुका है इस पर। ठीक है, यहाँ दोस्तों आप एक फ़ोटो लगा के दिखाते हैं आपको। फ़ोटो को ओपन किया, कंट्रोल ए कंट्रोल एक्स किया और इसको बंद कर दिया। ठीक है, इस लेयर को सिलेक्ट कीजिए, यहाँ से दोस्तों जो मैजिक टूल है इसको सिलेक्ट कीजिए और कंट्रोल शिफ्ट we दबाइए, तो फ़ोटो यहाँ लग चुकी है। अब दोस्तों हम इन दोनों फ़ोटो को ओपन करेंगे। ठीक है, कंट्रोल ए कंट्रोल एक्स किया, इसको बंद कर दिया और इस डब्बी पर जाके इसको सिलेक्ट किया और कंट्रोल शिफ्ट we दबा दिया तो इसके अंदर चली गई है। पेस्ट इनटू हो जाती है दोस्तों कंट्रोल शिफ्ट we दबाने से। ये मैंने आपको हर वीडियो में बताया हुआ है। कंट्रोल ई दबाएंगे तो ये बॉर्डर इसके ऊपर आ जाएगा। ठीक है, फिर से कंट्रोल ए कंट्रोल एक्स किया और इसको आप यहाँ जाके और इसको कंट्रोल कंट्रोल टी दबाकर दोस्तों कंट्रोल शिफ्ट टी दबाते हैं ना, तो जितनी फ़ोटो पहले स्मॉल हुई थी उतनी ही स्मॉल हो गई। ठीक है दोस्तों, तो मैंने इसी तरीके से इसको भी स्मॉल कर लिया था।
ओके, तो इसको मैं कर देता हूँ कंट्रोल ई। ठीक है, तो ये एक बहुत अच्छा हमारा बन चुका है वेडिंग का पेज। यहाँ दोस्तों आप अपना स्टूडियो नेम लिख सकते हैं। ठीक है, और यहाँ चाहे तो एक नाम लिखेंगे हम, इसको मैं स्मॉल कर लेता हूँ थोड़ा सा। इसको यहाँ से सेटिंग ओपन करेंगे और यहाँ देखिए 60 पे करूँगा तो ये इस तरीके से स्मॉल हो जाएगा। अब इसके यहाँ क्लिक करेंगे तो ये नाम है जो वेड से इसके बीच में आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसका कलर दोस्तों आप देख लीजिए कि कौन सा रखना है। मैं ये इसका कलर रखूँगा कुछ ऐसा। यहाँ क्लिक किया, ब्रश टूल सेलेक्ट कीजिए और यहाँ क्लिक करेंगे तो ये कलर ब्राउन हो गया है। आल्ट दबाकर बैक स्पेस दबाऊंगा तो ये कलर यहाँ फिल हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसको मैं इस तरीके से सेट करता हूँ दोस्तों ताकि ये और भी अच्छा लगे। ठीक है, सीधा नाम लिखा मैंने यहाँ। यहाँ से कुछ मैं फ्लावर्स कुछ मैंने रख रखे हैं, उनको सेलेक्ट किया और यहाँ जाकर मैंने कंट्रोल we से पेस्ट कर दिया। ठीक है, इसको मैं स्मॉल कर देता हूँ। ओके, इसको कंट्रोल आई करके और यहाँ से ओवरले करेंगे, सॉरी यहाँ से इसकी ओपेसिटी ओवरले करेंगे तो कुछ ऐसा इफेक्ट आ जाएगा। ठीक है, इसको मैं नीचे ले आता हूँ और इमेज में जाके एडिट में जाके सॉरी ट्रांसफॉर्म और इसको इस तरीके से मैं रोटेट कर देता हूँ। और यहाँ दोस्तों आप चाहें तो कुछ और ऐड कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ से मैं कुछ वर्डिंग ओपन करता हूँ। ये देखिए, ये कुछ वर्डिंग है मेरे पास, इसको मैं यहाँ लेके आता हूँ और जैसे कि ब्यूटीफुल मोमेंट्स ऑन, इसकी राइटिंग आप चेंज करना चाहें तो चेंज कर सकते हैं। कंट्रोल यहाँ से मैंने इसको सेलेक्ट किया और कंट्रोल टी दबाएंगे तो इसकी सेटिंग ओपन हो जाती है सेलेक्ट करने के बाद में, और यहाँ से दोस्तों आप इसकी राइटिंग चेंज कर सकते हैं। ठीक है, जीरो वन जीरो वन और टू थाउजेंड ट्वेंटी, तो इस तरीके से मैं इसकी राइटिंग चेंज कर देता हूँ। ठीक है, तो ये देखिए दोस्तों कवर पेज आपका रेडी है। आप चाहें तो इस पर कोई इफेक्ट वगैरह दे सकते हैं, अदरवाइज़ ये बहुत अच्छे तरीके से बन चुका है। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने कवर पेज बनाइए अलग-अलग तरीके से, यहाँ से कि इसको शेप को चेंज करके, या कि आप ये बैकग्राउंड है जो इसको भी चेंज करके आप बना सकते हैं कवर पेज। आज के लिए इतना ही, शुक्रिया दोस्तों। मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये बिल्कुल अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। फिर भी आपका कोई सुझाव या क्वेश्चन या कोई शिकायत हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले एपिसोड के लिए। Thank you for watch me.